आज के इस लेसन में हम सिक्स इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज शेयर करेंगे। इन सभी वेबसाइट्स की विजिट के लिए लिंक आपको लेसन के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके बाद मैं आपको लाइसेंस के बारे में भी बताऊंगा ताकि आप किसी भी लीगल ट्रबल में ना पड़े। मेनली हम इस बारे में बात करेंगे कि लाइसेंस कितनी तरह के होते हैं और कौन सी वेबसाइट उन लाइसेंस की टर्म चेंज करके ऑल्ट्रेशन कर देती है। सबसे पहले नंबर पर है Blend Swap. Blend Swap एक अकेली ऐसी वेबसाइट है जिसमें सभी मॉडल्स ब्लेंड फाइल में अवेलेबल हैं। अगर मैं न्यू ब्लेंड फाइल में आकर इंपोर्ट पर क्लिक करता हूं तो यहां पर कुछ फॉर्मेट लिखे हुए मिलेंगे। इंटरनेट पर आपको जितने भी फ्री मॉडल्स मिलेंगे वो इनमें से किसी एक फॉर्मेट में होंगे। लेकिन Blend Swap की कहानी अलग है। Blend Swap एक ऐसी वेबसाइट है जहां आपको ब्लेंड फाइल ही मिलती है। हाँ, दूसरी वेबसाइट्स की तरह आपको इस वेबसाइट पर भी रजिस्टर करने के लिए आपको न्यू अकाउंट बनाना ही पड़ेगा। मेरे पास ऑलरेडी अकाउंट है, इसलिए मैं लॉग इन पर क्लिक करके उसको लॉग इन करूंगा। आप यहाँ कैटेगरीज पर क्लिक करके कोई भी कैटेगरी यूज कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ क्लॉथ पर ही क्लिक करूंगा। फर्दर आपको जो भी मॉडल चाहिए उसकी इमेज पर क्लिक करके लेफ्ट साइड इस डाउनलोड बटन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। एक बार ये आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाए तो आप उसके बाद पुरानी वाली ब्लेंड फाइल में जाओ, फाइल पर क्लिक करो और उसी फाइल को एलोकेट करके ओपन कर लो। उसके बाद ऑब्जेक्ट में जाओ और सिलेक्ट ऑल करके अपेंड कर लो। फिर स्लैश दबाकर आइसोलेशन मोड में आकर देखो तो वह ऑब्जेक्ट आ चुका है। और फिर आप मटेरियल प्रीव्यू में जाकर देखोगे तो एक शानदार सा जूता आपके सामने हाजिर है। वापस अगर मैं ब्लाइंड फाइल छोड़कर उसी पेज में जाकर दिखाऊं जहां लाइसेंस के आगे लिखा हुआ है सीसी बाय, इस लाइसेंस का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, इस मॉडल को यूज करने से आपके ऊपर कोई लीगल केस तो नहीं हो जाएगा, इन सब के बारे में इस लेसन के लास्ट में बात करेंगे। दूसरी वेबसाइट है 3D Sky. इस लेसन के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा और उस पर क्लिक करके आप पेज पर भी पहुंच जाएंगे। एज यूजुअल अगर आपका इस वेबसाइट पर भी अकाउंट है तो ज्वाइन पर क्लिक कर देना। फिलहाल मैं होम पेज पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके लॉग इन कर लूंगा। अगर मैं आपको दिखाऊं ऐसी दुनिया जैसी कैटेगरी इस वेबसाइट पर अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल मैं अदर मॉडल्स पर क्लिक कर दूंगा, बहुत सारे मॉडल्स डाउनलोडिंग के लिए मेरे सामने आ जाएंगे। इस वेबसाइट में आपको एक खास बात का ध्यान रखना है, आप सिर्फ फ्री और ओएम मॉडल्स ही डाउनलोड कर सकते हो। जैसे अगर मैं फ्री सिलेक्ट कर लूं।
उसके बाद इस स्कैनर पर क्लिक कर दूं, क्योंकि मैंने इस वेबसाइट में इसका प्रीमियर प्लान नहीं लिया है। तो यहाँ लिखा हुआ है कि मैं जीरो प्रो मॉडल्स डाउनलोड कर सकता हूँ और थ्री फ्री और ओ एम मॉडल्स डाउनलोड कर सकता हूँ। एक इस वेबसाइट से एक दिन में सिर्फ तीन मॉडल्स ही डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल मैं डाउनलोड बटन पर क्लिक करके डाउनलोड कर लूंगा। एक बार फाइल डाउनलोड हो गई तो मैं एक न्यू ब्लाइंड फाइल ओपन करूंगा और फाइल में जाकर, इंपोर्ट में जाकर, ऑब्जेक्ट में जाकर उसी फाइल को एलोकेट करूंगा और कैनन ऑब्जेक्ट को इंपोर्ट कर लूंगा। तो कुछ इस प्रकार आप 3D model 3D sky से डाउनलोड कर सकते हैं। तीसरी वेबसाइट है Poly Haven. ये वेबसाइट हमें थ्री प्रोडक्ट्स देती है, HDRI, टेक्सचर्स और मॉडल्स। इस वेबसाइट पर कोई सब्सक्रिप्शन प्लान नहीं है और 100% डोनेशन बेस्ड चलती है। इस बटन पर क्लिक करके कुछ भी अमाउंट इनको डोनेट कर सकते हैं। इस वेबसाइट के हिसाब से इसकी खास बात इसकी क्वालिटी है। चाहे HDRI हो, चाहे टेक्सचर्स हो, चाहे मॉडल्स हो, सब कुछ एकदम हाई क्वालिटी से मिलेगा। अगर मैं ब्राउज मॉडल पर क्लिक करूं तो टोटल इनके पास कितने मॉडल्स अवेलेबल हैं वो आप यहां चेक कर सकते हैं, जिनको आप अपने हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर मैं सोफे के मॉडल पर क्लिक करता हूं, अपनी नीड के हिसाब से का मतलब ये कि अगर आप अपने सीन में पास देखने वाले हो तो 2K या 4K क्वालिटी में डाउनलोड कर लो। आगे यहाँ ब्लेंड फाइल्स के फॉर्मेट को चूज करो और डाउनलोडिंग करने के बाद इंपोर्ट करने का फॉर्मेट एग्जैक्टली वैसे ही है जैसे Blend Swap करने के लिए मैंने आपको बताया था। इस वेबसाइट का एक और फीचर जो यूजर को सबसे ज्यादा पसंद आता है वो ये कि वेबसाइट में लॉग इन करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती। नेक्स्ट शानदार वेबसाइट है CG Trader. इस लेसन के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। CG Trader के होम पेज पर आ जाओ। फिर एज अ न्यू यूजर आपका अकाउंट नहीं है तो लॉग इन पर क्लिक करने के बाद रजिस्टर पर क्लिक कर दो, और अगर अकाउंट है तो लॉग इन पर क्लिक कर दो। क्योंकि मेरे पास अकाउंट है तो मैं यहां से लॉग इन कर लूंगा। और टॉप लेफ्ट साइड कॉर्नर से 3D मॉडल पर क्लिक करके फ्री 3D मॉडल पर क्लिक कर दूंगा।
इसके बाद मैं यहाँ से कोई भी 3D मॉडल सेलेक्ट कर सकता हूँ। और मॉडल के पेज पर आकर इस बात का खास ध्यान रखना कि फॉर्मेट्स कौन कौन से हैं। जैसे इस मॉडल के लिए FBX और OBJ blend file format है। तो मेरे लिए अच्छा है कि मैं इस मॉडल को ब्लेंडर में इंपोर्ट करके यूज कर सकता हूं। और पांचवी शानदार वेबसाइट है Sketchfab. Sketchfab वर्ल्ड की 3D मॉडल में से द मोस्ट इंपॉर्टेंट वेबसाइट है। दूसरे शब्दों में आप इसको largest collection of 3D model भी बोल सकते हैं। मुझे इस वेबसाइट का जो सबसे शानदार फीचर लगता है वो है इसका 3D viewer. एज यूजुअल आपको इस वेबसाइट पर भी न्यू अकाउंट बनाना पड़ेगा और अगर पहले से अकाउंट है तो सिर्फ लॉग इन ही करना पड़ेगा। एक बार अगर आपका अकाउंट बन गया तो उसके बाद टॉप लेफ्ट कॉर्नर से एक्सप्लोर में जाकर डाउनलोडेबल पर क्लिक करके उसके बाद जो भी 3D मॉडल चाहिए उसे मॉडल को सिलेक्ट कर लो। नेक्स्ट पेज पर इसका जो 3D व्यूअर है इस पर सिर्फ लेफ्ट माउस बटन दबाकर रखोगे और उसे मूव करोगे तो मॉडल की अच्छे से जांच पड़ताल कर सकते हो। सिर्फ बेस कलर में देखा जाए तो कैसा दिखेगा। सिर्फ मेटेलिक मैप में देखा जाए तो कैसा दिखेगा। अगर वायरफ्रेम पर क्लिक करके आप ये भी चेक कर सकते हैं क्वाड बेस टोपोलॉजी है कि नहीं। यूवी चेकर पर क्लिक करके यूवी मैप पर भी नजर मार सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दैट थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके देखोगे कि टोटल वर्टिसीज कितनी है। उसके बाद डाउनलोड 3D मॉडल पर क्लिक करोगे, एक पॉपअप ओपन होगा। वहां से ओरिजिनल फॉर्मेट डाउनलोड करने के लिए FBX ये डाउनलोड बटन दबा दो। और ब्लेंडर में इंपोर्ट करने का प्रोसेस तो आपको पता ही है। नेक्स्ट शानदार वेबसाइट है Turbo Squid. Once again description main link पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे जाओ। एज यूजुअल लॉग इन और रजिस्टर का आपको पता ही है। नेक्स्ट पेज में आ जाओ। अगर अकाउंट नहीं है तो डिटेल ऐड करके क्रिएट माय अकाउंट पर क्लिक करो और ऑलरेडी अकाउंट है तो लॉग इन पर क्लिक करो। एक बार अकाउंट क्रिएट हो गया तो टॉप लेफ्ट साइड कॉर्नर से 3D मॉडल पर ओवर करो।
और फ्री 3D मॉडल पर क्लिक करो। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि Turbo Squid कंपनी वैसी ही है जैसे टेक की दुनिया में एप्पल की कंपनी। इधर वैसे ही आपको एक एक शानदार 3D मॉडल्स मिल जाएंगे, लेकिन रोकड़ा ज्यादा लगेगा। इनफैक्ट इस 3D मॉडल के पेज के ऊपर भी पेड मॉडल देखने को मिलेंगे। एनीवेज, जो भी 3D मॉडल्स आपको डाउनलोड करना है उसकी इमेज पर क्लिक करो। डेडिकेटेड 3D मॉडल के पेज पर पहुंचकर अपने कीबोर्ड से राइट एरो की से चेंज कर सकते हैं और आप मॉडल को हर एंगल से देख सकते हैं और इंस्पेक्ट कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम दैट, फॉर्मेट्स आपको यहां दिख ही रहे हैं और डाउनलोड बटन पर क्लिक करने के बाद आगे का प्रोसीजर एग्जैक्टली सेम ही रहेगा। डाउनलोडेड फाइल को अनजिप करो और ब्लेंडर में जाकर इंपोर्ट कर लो। फाइनली अब वीडियो का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया है। 3D मॉडल को डाउनलोड करते समय सबसे पहले जो सवाल आपके जहन में रहेगा वो ये कि उस मॉडल को कमर्शियल यूज कर सकते हो या नहीं। देखिए, जो भी वेबसाइट मैंने आपको बताई उसके थ्री टाइप के लाइसेंस होते हैं। सबसे पहले है सीसीओ। जो भी मॉडल इस लाइसेंस के अंदर आता है उसको आप कमर्शियली यूज कर सकते हैं बिना क्रेडिट दिए। दूसरा है सीसी बाय। जो भी मॉडल इस लाइसेंस के अंदर आता है उसको भी कमर्शियली यूज कर सकते हैं, लेकिन क्रेडिट लिंक देना पड़ेगा। तीसरा है सीसी बाय एनसी। इस लाइसेंस का सीधा सा फंडा है कि इसको कमर्शियली यूज नहीं कर सकते। यहाँ लाइसेंस का मतलब बेशक सेम हो, लेकिन कुछ कुछ वेबसाइट्स में इन लाइसेंसेस को अलग टर्म में लिख दिया जाता है। For example, CG Trader website. इस वेबसाइट में जो 3D मॉडल्स अवेलेबल होते हैं, कुछ के लाइसेंस रॉयल्टी फ्री होते हैं, यानी आप इन्हें 3D मॉडल्स को क्रेडिट देकर यूज कर सकते हैं। कुछ फ्री मॉडल्स जो कि डाउनलोडेबल हैं, जो एडिटोरियल लाइसेंस के अंदर आते हैं, उन 3D मॉडल्स को आप कमर्शियली यूज नहीं कर सकते। इन्हें पूरे लाइसेंस की बात के अलावा भी ज्ञान कुछ बात है। 3D मॉडल की दुनिया में एक स्कैम जो कि आपको एक बहुत बड़े लीगल ट्रबल में डाल सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आपके सामने दो वेबसाइट्स हैं, Sketch Fab और Blend Swap. Blend Swap website पर ही मैं ब्लेंड में जाऊंगा, बाय ब्लेंड लाइसेंस पे क्लिक करूंगा और CC attribution non commercial click कर दूंगा। एक बात तो है, जो मेरे सामने 3D मॉडल्स दिखाई दे रहे हैं मैं उनको कमर्शियली यूज नहीं कर सकता, लेकिन इस डाउनलोड बटन को क्लिक करके डाउनलोड तो कर ही सकता हूं। तो किसी मॉरल लेस बंदे को यहां से डाउनलोड करके Sketch Fab पे डाउनलोड करने वाला कोई है ही नहीं। और गजब की बात यह है कि Sketch Fab पर डाउनलोड करते समय मॉडल का लाइसेंस क्या होगा ये अपलोडर खुद डिसाइड करता है। तो Blend Swap से डाउनलोड करके कोई भी इंसान उसी मॉडल को स्केच पर सीसीओ के अंदर अपलोड कर सकता है।
सीसीओ का मतलब समझ रहे हो ना कि कमर्शियली यूज भी करो और क्रेडिट भी मत दो। अब एक नॉर्मल बंदा Sketch Fab ट्रेन के मॉडल को देखकर यही सोचेगा कि ये मॉडल वो कमर्शियली यूज कर सकता है। ऐसे ही इसे यूज करने वाला बंदा इस मॉडल को भी यूज करेगा और उसके बाद लीगली फंसेगा भी। इन शॉर्ट 3D मॉडल्स को फ्री डाउनलोड करके यूज तभी करना चाहिए जब आप 100% श्योर हो और आपके ऊपर कोई मुकदमा भी दर्ज नहीं होगा। इस तरह की मजीद वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। Thanks for watching and see you guys in the next video.